फ्रेंड्स, करंट अफेयर्स के हर एक चर्चित टॉपिक से संबंधित क्वेश्चंस आपको इस चैनल पर अवेलेबल करवाए जाते रहे हैं। और फ्रेंड्स, जो पीछे एग्जाम आयोजित हुए हैं इस साल जितने भी, उनमें पूछे हुए करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस बारी बारी से इस चैनल पर अवेलेबल करवाए जाते रहे हैं। और फ्रेंड्स, आगे भी आपको अवेलेबल करवाए जाते रहेंगे। दक्षिण भारत के एग्ज़ाम हो या फिर हिमाचल प्रदेश या किसी भी स्टेट लेवल का या फिर ssc नेशनल लेवल के कोई भी एग्ज़ाम हो, उनमें पूछे हुए करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस मैंने कवर किए हैं पहले फ्रेंड्स, और आगे भी आपके लिए कवर करता रहूँगा। तो फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। अरुण जेटली जी को सबसे पहले 1999 में कौन सा मंत्रालय मिला था? तो फ्रेंड्स, अरुण जेटली जी से संबंधित क्वेश्चंस हैं। हाल ही में उनका निधन हो गया है। तो फ्रेंड्स, उनके कार्यों से संबंधित क्वेश्चन स्पेशली इस वीडियो में कवर किए हैं, उनको श्रद्धांजलि देते हुए फ्रेंड्स। तो 1999 में उनको मंत्रालय मिला था सबसे पहले सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय, राज्य मंत्री बने थे वो स्वतंत्र प्रभार के। और फ्रेंड्स, उसके बाद इनको और भी कैबिनेट स्तर के मंत्रालय मिलते गए और प्रोग्रेस करते गए। 2000 में इनको कैबिनेट स्तर के मंत्रालय कानून एवं न्याय मंत्रालय राम जेठमलानी के इस्तीफा देने के बाद मिल गए थे। अरुण जेटली का देहांत कब हुआ? 24 अगस्त 2019 को बारह बज के सात मिनट पर इनका देहांत हुआ है। अरुण जेटली पेशे से क्या थे? फ्रेंड्स, ये पेशे से वकील थे अरुण जेटली जी, और बीजेपी के नेता थे फ्रेंड्स। ये ये अपने शुरुआत में इन्होंने बीजेपी ज्वाइन की थी, इस पार्टी को फिर इन्होंने छोड़ा ही नहीं, लास्ट तक ये इसी पार्टी से जुड़े रहे। फ्रेंड्स, इनके कार्यों में जीएसटी, जीएसटी लागू करना 1 जुलाई 2017 को, रेल बजट आम बजट को मर्ज करना और रेल बजट आम बजट के लिए 1 फरवरी की तारीख डिसाइड करना, ये बहुत से कार्य किए हैं इन्होंने। उनके बारे में आगे डिटेल से चर्चा करेंगे इसी वीडियो में। जून 2019 में किस पद पर चुने जाने के बाद उन्होंने वकालत करना बंद कर दिया था? तो फ्रेंड्स, जून 2009 में चुने गए थे वो राज्यसभा में विपक्ष के नेता, और इस पद पर चुने जाने के बाद इन्होंने वकालत से वकालत करना बंद कर दिया था। ये उससे पहले ये वकालत भी जारी रखे हुए थे। वर्ष 2014 के आम चुनाव में किस लोकसभा सीट से उन्होंने चुनाव लड़ा था? तो फ्रेंड्स, 2014 में अमृतसर की सीट से लोकसभा क्षेत्र से इन्होंने चुनाव लड़ा था और पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह से वो हार गए थे। 2014 में अमृतसर से वो लोकसभा के चुनाव हार गए थे। फ्रेंड्स, इन्होंने लोकसभा चुनाव में कभी भी जीत हासिल नहीं की, हालांकि राज्यसभा के सदस्य चुने गए हैं 4 बार। 26 मई 2014 को अरुण जेटली को कौन कौन से मंत्रालय मिले? तो फ्रेंड्स, नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में जब नई गवर्नमेंट बनी थी 26 मई की तारीख को 2014 में पहली बार जब इन्होंने जीत हासिल की थी, तो इनको वित्त मंत्रालय सबसे बड़ा मंत्रालय होता है वित्त मंत्रालय का, वो मंत्रालय दिया गया। और कॉरपोरेट मामले मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय और सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय, यानी मुख्य मुख्य चार मंत्रालय कैबिनेट दर्जे के दिए गए थे इनको। अगला क्वेश्चन, एक जुलाई 2017 को जब जीएसटी लागू करवाने वाले वित्त मंत्री कौन थे? जीएसटी लागू हुआ तब वित्त मंत्री कौन थे? Goods and services tax, GST होता है, एक जुलाई 2017 को भारत में लागू हुआ था। अरुण जेटली उस समय वित्त मंत्री थे। बहुत ही बड़ा बदलाव है फ्रेंड्स ये। इनकी जन्म तिथि और जन्म स्थान कौन सा है फ्रेंड्स? जन्म तिथि है इनकी 28 दिसंबर उन्नीस सौ बावन। उन्नीस सौ बावन को नई दिल्ली में इनका जन्म हुआ था। दिल्ली इनका जन्म स्थान है फ्रेंड्स। और इन्होंने उन्नीस सौ बावन में जन्म हुआ था, 2019 में इनका इनकी डेथ हो गई है। तो फ्रेंड्स सड़सठ साल की उम्र में इनका देहांत हो गया है और अभी कुछ ही समय पहले तक ये वित्त मंत्री थे भारत के। और इनके पिता का नाम क्या था फ्रेंड्स? महाराज किशन जेटली। ये पेशे से वकील थे इनके फादर, और इनकी माता थी रतन प्रभा जेटली। ये थी फ्रेंड्स, ये सामाजिक कार्यकर्ता थी। अगला क्वेश्चन, वाजपेयी सरकार में वाजपेयी सरकार में इन, इनको पहली बार मंत्रालय दिया गया था सूचना एवं प्रसारण राज्य मंत्री का। और इनके फेवरेट मंत्री भी कौन थे? फेवरेट राजनेता थे ये वाजपेयी जी थे। और वाजपेयी सरकार में अटल बिहारी वाजपेयी पूरा नाम है इनका। अरुण जेटली को 2000 से 2004 के बीच कौन से कैबिनेट मंत्रालय संभाले? तो फ्रेंड्स दो बार, एक बार 2000 से 2002 तक, उसके बाद 2003 से 2004 तक ये मंत्रालय संभाले थे इन्होंने, कानून एवं न्याय मंत्रालय। तो ये फ्रेंड्स पेशे से वकील थे, इस मंत्रालय को बहुत खूबी इन्होंने संभाला था और बहुत से अच्छे अच्छे कार्य भी किए थे इस मंत्रालय पर रहते हुए। तो कार्य क्या क्या थे इनके? फास्ट ट्रैक कोर्ट की स्थापना, अदालतों के कंप्यूटरीकरण पर विशेष जोर इन्होंने दिया, और छत्तीसगढ़, झारखंड और उत्तराखंड ये फ्रेंड्स उस टाइम नए राज्य बनकर आए थे सन 2000 में। तो इनके उच्च न्यायालयों के उद्घाटन और उनकी उनके ही मार्गदर्शन में हुआ। तो यहाँ पर उच्च न्यायालयों की स्थापना इनके मार्गदर्शन में हुई अरुण जेटली जी के ही। और फ्रेंड्स एक और कार्य किया इन्होंने, लोकसभा और राज्यसभा की सीटें अब निर्धारित हैं फ्रेंड्स 2026 तक, इनमें कोई भी बदलाव नहीं होगा, अधिकतम सीटें इतनी ही रहेंगी पाँच सौ बावन और 250। तो ये इससे संबंधित एक महत्वपूर्ण संशोधन इन्होंने पेश किया था सन 2002 में, जेटली जी ने इससे संबंधित 2002 में चौरासीवां संशोधन पेश किया था कि लोकसभा और राज्यसभा की सीटें ये जनसंख्या के आधार पर डिसाइड की गई हैं फ्रेंड्स। 2026 तक ये ऐसे के ऐसे रहेंगी, कोई भी बदलाव इनमें नहीं किया जाएगा। अगले कार्य फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इन्होंने पिछले सालों वित्त मंत्री रहते हुए किए थे ये। आम बजट की तारीख एक फरवरी करने का निर्णय किस वित्त मंत्री के कार्यकाल में हुआ? तो फ्रेंड्स ये निर्णय हुआ है अरुण जेटली जी के कार्यकाल में ही। बहुत टाइम से ये महीने की, फरवरी महीने की लास्ट दिन को, लास्ट कार्य दिवस को पेश किया जाता रहा है। उनतीस फरवरी, यदि उनतीसवां महीना हुआ तो उनतीस फरवरी को, या फिर उससे पहले भी जो भी लास्ट कार्य दिवस रहेगा उसको प्रस्तुत किया जाता रहा है पहले। तो फ्रेंड्स इनके कार्यकाल में ये इम्पोर्टेंट चेंज हुआ। तो अगले फाइनेंशियल ईयर के लिए टाइम कुछ अच्छा मिल जाता है, दो तीन दो महीने का पूरा मैनेज आसानी से हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अगले किस वर्ष अरुण जेटली ने पहली बार एक फरवरी को बजट पेश किया था? तो फ्रेंड्स एक फरवरी को इन्होंने बजट के पेश किया था 2017 में। इन्होंने बजट पेश किया था अरुण जेटली जी ने एक फरवरी 2017 को। पहली बार एक फरवरी की तारीख को बजट पेश हुआ था और आम बजट को रेल बजट में इनके समय में मिलाया गया था। इकतीस सितंबर 2016 को किस वित्त मंत्री के समय रेल बजट को आम बजट में मिला दिया गया था? तो फ्रेंड्स कौन थे उस टाइम वित्त मंत्री? अरुण जेटली जी। उससे पहले फ्रेंड्स वित्त आम बजट अलग पेश किया जाता था और रेल बजट अलग, दोनों को मिला दिया गया था। और 2017 में पहली बार आम बजट और रेल बजट को मिला के पेश किया था और ये निर्णय लिया, ले लिया गया था इकतीस इक्कीस सितंबर 2016 की तारीख को। फ्रेंड्स 2019 में जितनी भी फेमस पर्सनालिटीज़ का निधन हुआ है, उनमें सुषमा स्वराज हो या फिर शीला दीक्षित हो, और उन जितने भी फ्रेंड्स पर्सनालिटीज़ हैं उन सभी से संबंधित क्वेश्चंस का एक स्पेशल वीडियो 2019 के सभी आर्बिट्यूरीज से संबंधित क्वेश्चन एक ही वीडियो में अवेलेबल करवाए जाएंगे आपको। और देख लेते हैं फ्रेंड्स इनसे संबंधित अरुण जेटली जी से, अरुण जेटली जी के वित्त मंत्री रहते हुए कब नोटबंदी हुई थी? तो फ्रेंड्स सबसे महत्वपूर्ण घटना घटना भारतीय इतिहास की, भारत में सिर्फ दो बार ही नोटबंदी हुई है। और फ्रेंड्स ये नोटबंदी हुई थी, कौन थे उस समय वित्त मंत्री, फाइनेंस मिनिस्टर कौन थे? ये थे अरुण जेटली। और ये हुई थी 8 नवंबर 2016 को नोटबंदी हुई थी। उस समय आरबीआई के गवर्नर थे उर्जित पटेल जी थे। और फ्रेंड्स किन्होंने घोषणा की थी? प्रधानमंत्री मोदी ने एक भाषण के द्वारा घोषित किया था कि 500 और हज़ार रुपये के नोट बंद कर दिए जाएंगे। अगले फ्रेंड्स अरुण जेटली आजीवन किस पार्टी से जुड़े रहे? तो भारतीय जनता पार्टी से ये जुड़े रहे आजीवन, इसी पार्टी के लिए इन्होंने कार्य किया।
अगले फ्रेंड्स, वे कितनी बार देश के वित्त मंत्री बने? तो फ्रेंड्स, नरेंद्र मोदी जी की गवर्नमेंट के दौरान वो एक ही बार केवल फाइनेंस मिनिस्टर देश के चुने गए थे। उसी कार्यकाल को इन्होंने बखूबी निभाया, पूरा किया और इसके बाद इनकी डेथ हो गई थी, ये बीमार चलने लगे। और अरुण जेटली से पहले वित्त मंत्रालय किन के पास था? तो फ्रेंड्स, ये शख्सियत भी फिलहाल बहुत अधिक चर्चा में है, पी चिदम्बरम। इससे इनसे पहले इनके पास ये मंत्रालय था और ये अपना घोटालों के कारण अब फिलहाल चर्चा में है पी चिदम्बरम। इनसे पहले वित्त मंत्री थे और फिलहाल ये मंत्रालय है फ्रेंड्स, कौन है फिलहाल देश के वित्त मंत्री? महिला वित्त मंत्री हैं, देश की पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री। इनका नाम है निर्मला सीतारमन। वित्त मंत्री के रूप में अरुण जेटली के उत्तराधिकारी कौन है? निर्मला सीतारमन। वर्तमान में फाइनेंस मिनिस्टर हैं ये देश की। और फ्रेंड्स, और देश की पहली पूर्णकालिक विदेश मंत्री हो या फिर फाइनेंस मिनिस्टर हो, फिलहाल ही चुनी जा रही हैं अभी हाल फिलहाल में, या फिर रक्षा मंत्री हो। रक्षा मंत्री के रूप में भी देश की पहली पूर्णकालिक रक्षा मंत्री के रूप में भी इन्होंने कार्य किया है अभी पिछली गवर्नमेंट में निर्मला सीतारमन ने। अब इनको वित्त मंत्रालय दे दिया गया है। और इनसे पहले यदि आपको अतिरिक्त कार्यभार के रूप में पूछा जाए, आजकल के एग्जाम्स में ये क्वेश्चन फेवरेट हो रहा है फ्रेंड्स, अतिरिक्त कार्यभार के रूप में इनसे पहले निभाया था इंदिरा गांधी ने, तो ध्यान रखें फ्रेंड्स। अरुण जेटली की प्रमुख पुस्तक का नाम क्या है? तो उनकी फेमस पुस्तक रही फ्रेंड्स अंधेरों से उजालों की ओर, ये इनकी पुस्तक थी फ्रेंड्स। वे कितनी बार राज्यसभा के सदस्य चुने गए? चार बार राज्यसभा के सदस्य चुने गए। तो फ्रेंड्स, की भी किसी भी मंत्री के पास राज्यसभा या लोकसभा में से किसी की भी सदस्यता जरूरी होती है, इसी कारण इनको राज्यसभा से बार बार चुना गया, क्योंकि ये लोकसभा चुनाव में जीत हासिल नहीं कर पाए। और फ्रेंड्स, अगला है अरुण जेटली जी ने कितनी बार देश का आम बजट पेश किया? तो पांच बार इन्होंने देश का आम बजट पेश किया था फ्रेंड्स। पिछली मोदी गवर्नमेंट में इन्होंने आम बजट पेश किया था। और इस साल का अंतरिम बजट पेश करने के टाइम पे ये बीमार चल रहे थे। 2019-20 का चुनाव से पहले जो छः महीने के लिए बजट पेश किया जाता है वो पीयूष गोयल जी ने पेश किया था इसी साल। और उसके बाद निर्मला सीतारमन नई वित्त मंत्री चुन ली गई थी। इन्होंने चुनाव भी नहीं लड़ा फ्रेंड्स, क्योंकि इनका स्वास्थ्य अच्छा नहीं चल रहा था, इस कारण से चुनाव नहीं लड़ा। और 2010 में किस पुरस्कार हेतु इनको चुना गया था? तो फ्रेंड्स, साल 2010 में ये चुने गए थे सर्वे श्रेष्ठ सांसद के पुरस्कार से, बेस्ट एमपी का अवार्ड इनको मिला था।
तो फ्रेंड्स ये थे इनसे संबंधित क्वेश्चंस। फ्रेंड्स डिंग एक्सप्रेस किस भारतीय रेसर का निकनेम है? डिंग एक्सप्रेस किस भारतीय रेसर को बुलाया जाता है? इन्हीं से संबंधित पिछला वीडियो मैंने पूरा अपलोड किया था, इनसे संबंधित बीस वन लाइनर्स का। फ्रेंड्स बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चंस उस वीडियो में कवर किए थे। और उससे पहले अर्जुन अवार्ड इस बार के, तो फ्रेंड्स रविंद्र जडेजा को क्रिकेट के लिए कौन सा पुरस्कार मिला है क्रिकेट के लिए हाल फिलहाल में ही क्रिकेट खेल के लिए? तो फ्रेंड्स इसका जवाब कमेंट्स बॉक्स में दोनों क्वेश्चनों का जल्दी से लिख दीजिए। पिछले वीडियो में एल के वी आर एम का सबसे पहले कमेंट आया था, उसके बाद सोम गुज्जर हैं। राजीव गांधी खेल और रत्न अवार्ड के बारे में पूछा था किन किन को मिला है, बजरंग पुनिया और दीपा मलिक को इस बार मिला है। और पोलैंड की राजधानी पूछी थी वार्सा, पोलैंड की राजधानी सोम गुज्जर ने सही से लिख के बताया। राम मीना है, विष्णु मीना है, नवल किशोर महूर हैं और संजीव कुमार हैं, आंचल पार्थी हैं, पारदी हैं। ये रेगुलरली कमेंट्स कर रहे हैं फ्रेंड्स। महेश इनगोले, संदीप कुमार और गोविंद दौरिया, अभिषेक बिश्नोई, शालिनी पांडे हैं, नितिन सोनी हैं, सुनील पुंडीर हैं, अक्षरना श्रीवास्तव, इनके भी रेगुलरली कमेंट्स आ रहे हैं फ्रेंड्स। और धनंजय कुमार, इनके भी कमेंट्स रेगुलरली मिल रहे हैं। तो फ्रेंड्स बहुत ही कम दोस्त रेगुलरली कमेंट्स कर पा रहे हैं आप में से। तो फ्रेंड्स इसी तरह से जुड़े रहिए आप मेरे चैनल से, और PDF के लिए आप टेलीग्राम को चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वहाँ आप जुड़े रहिए। फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत धन्यवाद।